तो आज है 2 मार्च और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर लेकर आया हूं। फ्रेंड्स, वीडियो के लास्ट में प्रीवियस मंथ से भी टॉप 10 करंट अफेयर का टेस्ट लगाऊंगा, तो आप लोग टेस्ट को जरूर देना। चलिए सबसे पहले 1 मार्च के करंट अफेयर का रिवीजन कर लीजिए। पहला क्वेश्चन, निम्न में से किस दिन विश्व दुर्लभ रोग दिवस मनाया जाता है? 29 फरवरी को मनाया जाता है। 2020 के लिए थीम है reframe rare. Hurun global rich list 2020 के अनुसार किस भारतीय ने दुनिया के दूसरे सबसे कम उम्र के अरबपति बनने का गौरव प्राप्त किया है? रितेश अग्रवाल, ओयो रूम्स के संस्थापक हैं ये। वर्ल्ड लाइन इंडिया की हालिया रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज्यादा डिजिटल लेन देन में कौन सा शहर पहले स्थान पर है? बेंगलुरु। किस राज्य ने जाति आधारित जनगणना करने का निर्णय लिया है? बिहार ने। अभिषेक सिंह को किस देश में भारत का राजदूत बनाया गया है? वेनेजुएला में। स्वामी विवेकानंद कर्मयोगी पुरस्कार 2020 के लिए किसे चुना गया है? जादव पायेंग को। जादव पायेंग को फॉरेस्ट मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति का क्या नाम है जिनका हाल ही में 112 साल की आयु में निधन हो गया? चितेत्सु वातानबे, ये जापान के थे। हाल ही में चर्चा में रहा ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती उर्दू अरबी फारसी विश्वविद्यालय कहां पर स्थित है? लखनऊ में है। क्यों चर्चा में रहा? इसका नाम बदला गया है, इसका नाम बदलकर रखा गया है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भाषा विश्वविद्यालय। मुंबई का नया पुलिस कमिश्नर किसे नियुक्त किया गया है? परमबीर सिंह को। सुमंत कठपालिया निम्न में से किस बैंक के नए एमडी एंड सीईओ नियुक्त हुए हैं? इंडसइंड बैंक के। सबसे ज्यादा भाषाओं में फिल्मों को संपादित करने के लिए लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में किसका नाम दर्ज किया गया है? श्रीकर प्रसाद को। श्रीकर प्रसाद फिल्म एडिटर हैं। 28 फरवरी को नई दिल्ली में 11वें राष्ट्रीय कृषि विज्ञान केंद्र सम्मेलन 2020 का उद्घाटन किसने किया? नरेंद्र सिंह तोमर ने इसका उद्घाटन किया। ये केंद्रीय कृषि मंत्री हैं। इस सम्मेलन का थीम था empowering youth for technology led farming. अब चलिए देखते हैं आज का करंट अफेयर। पहला क्वेश्चन, मोहिउद्दीन यासीन निम्न में से किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? मोहिउद्दीन यासीन मलेशिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं। इस तरह से ये मलेशिया के 8वें पीएम बने हैं। आप सभी को पता होगा मलेशिया के प्रधानमंत्री थे महातिर मोहम्मद। उन्होंने हाल ही में अपने पद से इस्तीफा दे दिया। महातिर मोहम्मद दुनिया के सबसे अधिक उम्र के प्रधानमंत्री थे। उनकी उम्र 94 वर्ष है। दो बार पीएम बने थे, एक बार 1981 से 2003 तक और दूसरी बार 2018 से 2020 तक। ठीक है, तो मलेशिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं मोहिउद्दीन यासीन।
मलेशिया की कैपिटल कुआलालंपुर, यहाँ के किंग हैं अब्दुल्लाह अल हज। संसद का नाम है पार्लियामेंट और मुद्रा का नाम है रिंगिट। हाल ही में अमेरिका और तालिबान के बीच हुए समझौते के तहत अगले कितने महीनों में अमेरिका अफगानिस्तान से अपनी सेना वापस बुला लेगा? तो अगले चौदह माह में अमेरिका जो है अफगानिस्तान से अपनी पूरी फौज को वापस बुला लेगा। इसके लिए अमेरिका और तालिबान के बीच समझौता किया गया है। 29 फरवरी को कतर की कैपिटल दोहा में शांति समझौता का आयोजन किया गया था। ठीक है, उसका आयोजन किया था रूस ने और उसमें 30 देशों के प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया था। भारत ने भी भाग लिया था। भारत के विदेश सचिव हैं हर्षवर्धन श्रृंगला, उन्होंने इस बैठक में भाग लिया था जो कि शांति समझौता था अमेरिका और तालिबान के बीच में। इस तरह से पहली बार तालिबान से जुड़े किसी मामले में आधिकारिक तौर पर भारत शामिल हुआ था। ठीक है, अफगानिस्तान की बात करें तो इसकी कैपिटल है काबुल। राष्ट्रपति हैं अशरफ गनी, जो कि हाल ही में लगातार दूसरी बार राष्ट्रपति बने हैं। संसद का नाम है नेशनल असेंबली, जिसे शोरा भी कहा जाता है। यहाँ की मुद्रा का नाम है अफगानी। अमेरिका की बात करें तो कैपिटल है वाशिंगटन डीसी। वर्ल्ड बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष दोनों का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में ही है। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पैंतालीसवें राष्ट्रपति हैं, जो कि हाल ही में भारत के दौरे पर आए हुए थे और नमस्ते ट्रंप का आयोजन किया गया था अहमदाबाद के मोटेरा स्टेडियम में। संसद का नाम है कांग्रेस और मुद्रा का नाम है डॉलर। हाल ही में किस भारतीय उद्यमी को देश का सबसे प्रतिष्ठित corporate award leader of decade से सम्मानित किया गया है? तो लीडर ऑफ डेकेड से सम्मानित किया गया है मुकेश अंबानी को। वर्तमान में ये रिलायंस के चेयरमैन हैं। ऑप्शन बी सही उत्तर है। ठीक है, लीडर ऑफ डेकेड अवार्ड से सम्मानित किया है सीएनबीसी टीवी 18 ने। मुकेश अंबानी दुनिया के नौवें सबसे अमीर व्यक्ति हैं। हाल ही में हुरून ने अपना रिपोर्ट जारी किया था, उसके अनुसार दुनिया के नौवें सबसे अमीर व्यक्ति हैं मुकेश अंबानी। इनकी वर्तमान में दौलत है सड़सठ बिलियन डॉलर। पहले स्थान पे हैं जेफ बेजोस, जो कि अमेजन के संस्थापक हैं, उनकी दौलत है 140 बिलियन डॉलर। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार अक्टूबर दिसंबर तिमाही में भारत की विकास दर कितनी रही? तो अक्टूबर दिसंबर तिमाही में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट रही चार दशमलव सात प्रतिशत। ऑप्शन डी सही उत्तर है। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय ने यह भी बताया है कि चालू वित्त वर्ष के अप्रैल दिसंबर में भारत की विकास दर रही पांच दशमलव एक प्रतिशत।
नेक्स्ट, छठे भारत विचार सम्मेलन 2020 का आयोजन कहां पर किया गया? तो छठे भारत विचार सम्मेलन 2020 का आयोजन हाल ही में किया गया नर्मदा जिले में। नर्मदा जिला कहां पर है? गुजरात में है। ऑप्शन ए सही उत्तर है। इस सम्मेलन का आयोजन स्टेचू ऑफ यूनिटी के निकट केवड़िया में किया गया था, जो कि नर्मदा जिले में है। ठीक है, इसका आयोजन किया था इंडिया फाउंडेशन ने। इस सम्मेलन का विषय था turning to roots rising to heights. राजनीति के लिए निम्न में से किसे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है सर्वानंदा सोनोवाल को। ये वर्तमान में असम के मुख्यमंत्री हैं। ऑप्शन ए सही उत्तर है। इन्हें यह पुरस्कार भारत विचार सम्मेलन में दिया गया। मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति और वर्तमान में मालदीव के संसद पीपुल्स मजलिस के अध्यक्ष हैं मोहम्मद नशीद। उन्होंने अपने हाथों से इन्हें यह पुरस्कार प्रदान किया। ठीक है, इस पुरस्कार के तहत एक लाख रुपए की इनामी राशि दी जाती है। नेक्स्ट, प्रतिवर्ष शून्य भेदभाव दिवस कब मनाया जाता है? तो हर वर्ष शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है एक मार्च को। ऑप्शन बी सही उत्तर है। ठीक है, एच आई वी एड्स के पीड़ितों के साथ भेदभाव रोकने के उद्देश्य से हर वर्ष ये दिवस मनाया जाता है। यूनाइटेड नेशन ने इस दिवस की घोषणा की थी 2013 में। ठीक है, अभी आपने नाम सुना एच आई वी एड्स, कई बार इसका फुल फॉर्म पूछ लेता है। तो एच आई वी का फुल फॉर्म होता है ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस और एड्स का फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम। एक मार्च 2020 को किस विषय के साथ विश्व नागरिक रक्षा दिवस मनाया गया? तो दोनों दिवस एक मार्च को ही मनाया जाता है और दोनों इंपॉर्टेंट दिवस है, ध्यान में रखिएगा। तो विश्व नागरिक रक्षा दिवस 2020 के लिए विषय है protection of children our responsibility. विषय को हिंदी में बोलेंगे बच्चों की सुरक्षा हमारी जिम्मेदारी। तो हर वर्ष ये दिवस मनाया जाता है एक मार्च को। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक सुरक्षा संगठन ने इस दिवस की घोषणा की थी 1990 में। नेक्स्ट, 19वें विश्व उत्पादकता कांग्रेस 2020 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो इसका आयोजन किया जाएगा कर्नाटक की कैपिटल बेंगलुरु में। ऑप्शन ए सही उत्तर है। 6 से 8 मई को इस सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। यहां पर आपको बता दें कि पिछले 45 सालों में पहली बार इस सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है भारत में। उत्पादकता पर विश्व का सबसे बड़ा सम्मेलन इसे माना जाता है। ठीक है, इस सम्मेलन की शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ उनहत्तर में और भारत में पिछली बार इसका आयोजन किया गया था 1974 में। ठीक है, ये जो सम्मेलन है इसका विषय है उद्योग 4.0 नवाचार और उत्पादकता, इंग्लिश में इंडस्ट्री 4.0 इनोवेशन एंड प्रोडक्टिविटी। तो इस बार का ये 19वां संस्करण है। नेक्स्ट, हाल ही में षडाक्षरी सेटर का 85 वर्ष की आयु में निधन हो गया, वे क्या थे? तो षडाक्षरी सेटर बहुत ही प्रसिद्ध इतिहासकार थे। ऑप्शन बी सही उत्तर है। और ये कहां के थे? कर्नाटक के थे। नेक्स्ट, इंडियन रेलवे ने किस रेलवे स्टेशन पर देश का पहला rail restaurant restaurant on wheels launch किया है? आसनसोल रेलवे स्टेशन पर। यह स्टेशन पश्चिम बंगाल में है। ठीक है, तो देश का पहला रेल रेस्तरां है, इसका नाम दिया गया है रेस्टोरेंट ऑन व्हील्स। ठीक है, ट्रेन के बोगी को ही होटल बना दिया गया है आसनसोल रेलवे स्टेशन पर। हाल ही में इस रेस्टोरेंट का उद्घाटन किया है बाबुल सुप्रियो, जो कि सिंगर हैं और वर्तमान में केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय में राज्य मंत्री हैं। ठीक है, इंडियन रेलवे के वर्तमान में चेयरमैन कौन है? विनोद कुमार यादव हैं। रेल मंत्री हैं पीयूष गोयल। तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए प्रीवियस मंथ से टॉप टेन करंट अफेयर का टेस्ट लगा रहा हूं। दिसंबर माह का ये सेट नाइन है। जितना भी स्कोर आएगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। पहला क्वेश्चन, हाल ही में भवानी मुखर्जी का अड़सठ वर्ष की आयु में निधन हो गया, वे किस खेल के पूर्व मुख्य कोच थे? ऑप्शन देखिए, हर क्वेश्चन के लिए दो सेकंड का टाइम दूंगा। वीडियो को पॉज करिए, आंसर टिक करिए, उसके बाद मेरा आंसर सुनना। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन डी, टेबल टेनिस के पूर्व मुख्य कोच थे। नेक्स्ट, दिसंबर 2019 में हीट वेव की तैयारी, शमन और प्रबंधन पर दो दिवसीय राष्ट्रीय कार्यशाला का आयोजन कहां पर किया गया? बताइए कहां पर किया गया? तो इसका आयोजन किया गया बेंगलुरु में, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, UNCTAD यानी United Nation Conference on Trade and Development business to consumers e commerce सूचकांक 2019 में भारत कौन से स्थान पर है? बताइए। इसमें भारत तिहत्तरवें स्थान पर है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में एंटी डिप्रेडेशन स्क्वाड लॉन्च किया है? तो जानवरों से इंसानों की और इंसानों से जानवरों की सुरक्षा के उद्देश्य से एंटी डिप्रेडेशन स्क्वाड लॉन्च किया है असम की सरकार ने, ऑप्शन सी। चौथे इंडिया वाटर इंपैक्ट समिट 2019 का आयोजन कहां पर किया गया था? कहां किया गया था? दिसंबर में इसका आयोजन किया गया था नई दिल्ली में, ऑप्शन ए। और इस समिट का विषय था वैल्यूइंग वाटर ट्रांसफॉर्मिंग गंगा।
फाइड ओपन कैटेगरी में लंदन चेस क्लासिक टूर्नामेंट 2019 का खिताब किसने जीता? बताइए फटाफट। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी आर प्रज्ञानंदा। दिसंबर 2019 में शारजाह में खेले गए पुरुष वनडे मैच में किस महिला ने मैच रेफरी बनकर इतिहास रचा? इनका नाम बताइए। तो इनका नाम है G S Lakshmi, option C. Next, प्रथम सीयू का फा अवार्ड 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शन देखिए। तो इसका सही उत्तर है option D doctor Padmeshwar Gogoi. Next, स्वतंत्र समानांतर रनवे वाला भारत का प्रथम हवाई अड्डा कौन बना है? इस हवाई अड्डा का नाम बताइए। कर्नाटक में है कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जो कि बेंगलुरु में है। नेक्स्ट, जूनियर वकीलों को पांच हजार रुपया सहायता राशि देने के उद्देश्य से आंध्र प्रदेश ने हाल ही में कौन सी योजना शुरू की है? ऑप्शन देखिए। इस योजना का नाम है वाई एस आर लॉ नेस्थम योजना। ऑप्शन बी सही उत्तर है। जितना भी स्कोर आया नीचे कमेंट करके जरूर बताना। पिछले क्विज का आंसर जान लीजिए। पहला क्वेश्चन था, मीडिया क्षेत्र में भारत की सबसे शक्तिशाली महिला का अवार्ड किसे मिला? सभी लोगों ने आंसर सही दिया था, कल्ली पुरी को। दूसरा क्वेश्चन था, 2016-17 के आंकड़ों के आधार पर नीति आयोग द्वारा हाल ही में जारी स्कूल एजुकेशन क्वालिटी इंडेक्स 2019 में पहले स्थान पर कौन सा राज्य है? इसमें कुछ लोगों ने आंसर गलत दिया था। सही उत्तर था ऑप्शन सी कर्नाटक। ठीक है, कुछ लोगों ने केरल किया था। अब आज का क्विज कर रहा हूं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। पहला क्वेश्चन, सितंबर 2019 में माधव आप्टे का छियासी वर्ष की आयु में निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से था? दूसरा क्वेश्चन है, 21 सितंबर 2019 को किस विषय के साथ विश्व शांति दिवस मनाया गया?